तो दोस्तों, आज के Defence Update सीरीज के इस वीडियो में जिन अपडेटों के बारे में बताऊंगा उनमें Tejas Mk2 प्रोग्राम को लेके हाल ही में हुए एक बड़े डेवलपमेंट से शुरू करके एयरफोर्स के चीफ के द्वारा MRFA प्रोजेक्ट को लेके दिया गया बयान, फ्रेंच टेक्नोलॉजी के माध्यम से क्यों सबमरीन प्रोजेक्ट 75I को निर्माण करना चाहिए उससे शुरू करके Agalega Island में बनाए जाने वाले इंडियन मिलिट्री बेस और short take off and landing capacity वाले MQ-9B ड्रोन तक शामिल होगा। दोस्तों, इन सभी विषयों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, Tejas Mk2 एयरक्राफ्ट को लेके जो सबसे बड़ा खबर बताया जा रहा है वो है air force chief air chief marshal V R Chaudhari की तरफ से इस प्रोजेक्ट को बैक करना। बताया जा रहा है कि इसे एक इंटर्म सॉल्यूशन के रूप में फिलहाल देखा जा रहा है। मतलब तेजस मार्क वन ए और AMCA एयरक्राफ्ट के दरमियानी एयरक्राफ्ट के रूप में Tejas Mk2 एयरक्राफ्ट को देखा जा रहा है और इसे एक तरीके से AMCA aircraft Indian air force के बेड़े में शामिल होने के पहले के कड़ी के रूप में भी देखा जा रहा है। दोस्तों, हाल ही में ही air chief marshal V R Chaudhari के तरफ से भारत शक्ति को एक इंटरव्यू दिया गया, जहां पे उनके तरफ से जानकारी दिया गया कि इंडियन एयरफोर्स के कैपेबिलिटी को मजबूत करने के लिए प्रयास चलाया जा रहा है और ऐसे प्रयास में ही 83 Tejas Mark one A aircraft को खरीदा गया, जिसे लेकर पिछले साल ही समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था और अगले साल से एयरक्राफ्ट मिलना शुरू होगा। उनके द्वारा ये भी जानकारी दिया गया है कि एयरफोर्स संपूर्ण रूप से AMCA एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को समर्थन करता है। साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि AMCA एयरक्राफ्ट से पहले के जो पीरियड है उसके गैप को पूरा करने के लिए Tejas Mark two medium weight fighter aircraft को प्रोक्योर किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, शायद ये एयरफोर्स चीफ के तरफ से ऐसा पहला मौका होगा जहां पे Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों को बेड़े में शामिल करने का बात कहा गया हो। उनके द्वारा एयरफोर्स चीफ के ये पद सितंबर 2021 में ग्रहण किया गया और तब से जब पिछली एक बार उन्हें Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के बारे में पूछा गया तब उनके द्वारा इसे स्किप कर दिया गया था। हालांकि दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में यह भी बताया जाता है कि एयरफोर्स के अंदर फिलहाल Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम को लेके दो धरा बना हुआ है, जहां पे एक धरा के द्वारा Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम को जहां पे समर्थन दिया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ दूसरा ग्रुप Tejas Mk2 से अधिक समर्थन AMCA एयरक्राफ्टों को दे रहा है और AMCA एयरक्राफ्टों को Mark टू के ऊपर तरजीह देने के भी पक्ष में है। दोस्तों, Tejas Mark two medium weight fighter एयरक्राफ्टों के अगर प्रोजेक्ट को देखा जाए तो पहले के कुछ रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स की तरफ से करीबन ऐसे 200 एयरक्राफ्टों को खरीदा जाना है। हालांकि हाल फिलहाल में कई सारे बदलाव आया है जिसके कारण ये संख्या ओरिजिनल रिक्वायरमेंट के मुकाबले में घट सकता है। दूसरी तरफ इंडियन एयरफोर्स का फोकस सात स्क्वाड्रन AMCA एयरक्राफ्ट और छह स्क्वाड्रन MRFA एयरक्राफ्टों को भी अपने बेड़े में शामिल करने का है, जो कि आने वाले पंद्रह से बीस साल का कार्यक्रम है। दोस्तों, Tejas Mark two medium weight fighter aircraft के ऊपर तेज रफ्तार से काम हो रहा है और ये जो एयरक्राफ्ट है ये मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट ईयर अपना रोल आउट करे।
और साल 2023 के अंत में या साल 2024 में एयरक्राफ्टों के अपना फ़र्स्ट फ़्लाइट भी हो सकता है। दूसरी तरफ़ दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे एयरफोर्स चीफ की तरफ़ से Tejas mark two medium weight fighter aircraft को इन टर्म सोल्यूशन के रूप में देखा जा रहा है तो वहीं पे कुछ एक्सपर्टों का यह भी कहना है कि इन टर्म सोल्यूशन नहीं बल्कि इंडियन एयरफोर्स के बैकबोन के रूप में देखा जाना चाहिए। दोस्तों, साढ़े सत्रह टन कैटेगरी के ये जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है, असल में इन एयरक्राफ्टों को अस्सी के दशक में इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया हुआ एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए ही डेवलप किया जा रहा है, जिनमें जैगुअर मिग ट्वेंटी नाइन मिराज टू जैसे एयरक्राफ्ट है और कुल मिला के इन एयरक्राफ्टों की संख्या 200 के आसपास है। हालाँकि अब इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों से अधिक तरजीह एमआरएफए और एएमसीए जैसे प्रोजेक्टों को दिया जा रहा है और तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट को एक तरीके से इन टर्म सोल्यूशन के रूप में देखा जा रहा है मतलब AMCA aircraft Indian air force में शामिल होने से पहले की आवश्यकताओं को पूरा करने वाले एयरक्राफ्ट। दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स करीबन सात स्क्वाड्रन एएमसीए एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है, जिनमें दो स्क्वाड्रन मार्क वन वेरिएंट और करीबन पाँच स्क्वाड्रन मार्क टू वेरिएंट होगा मतलब कुल संख्या करीबन 140 के आसपास होगा। जबकि ये भी तर्क दिया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों की अधिक कीमत होने के कारण इस तरीके के एयरक्राफ्ट बड़े मात्रा में एयरफोर्स अफोर्ड नहीं कर सकता। हालाँकि दूसरी तरफ़ 114 मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर इंडियन एयरफोर्स करीबन 20 बिलियन डॉलर तक खर्चा करने के लिए तैयार है, जो जनरली फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट भी नहीं बल्कि 4.5 जनरेशन के ही एयरक्राफ्ट है। ऊपर से अगर तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये भी 4.5 जनरेशन के एक बेहतरीन मध्यम वज़न के एयरक्राफ्ट होगा, जिनमें तेजस मार्क वन ए जैसे पेलोड के लिमिटेशन या रेंज के लिमिटेशन नहीं होगा। इस कारण से इन एयरक्राफ्टों को आप MRFA Tender में शामिल किसी भी अन्य एयरक्राफ्टों के साथ कंपेयर कर सकते हैं। और अगर दूसरी तरफ़ देखा जाए तो फ़िलहाल ये टेंडर भी संपूर्ण रूप से अब तक आगे नहीं बढ़ा और इस टेंडर के अंतर्गत भी एयरक्राफ्टों को बेड़े में शामिल करने के लिए काफ़ी समय इंतज़ार करना पड़ सकता है। हालाँकि इससे पहले शायद तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट ही तैयार होकर बेड़े में शामिल होना शुरू हो जाए। ऐसे में तेजस मार्क टू एक इंटर्म सोल्यूशन नहीं बल्कि Tejas mark two Indian air force के बैकबोन होना चाहिए, जो अस्सी के दशक के एयरक्राफ्टों के साथ साथ अन्य एयरक्राफ्टों के भी रिप्लेसमेंट के लिए इस्तेमाल होना चाहिए और साथ ही साथ इंडियन एयरफोर्स के बयालीस स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों को बनाने का जो इरादा है उसे भी पूरा करने के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। दोस्तों चलिए अब वीडियो का नेक्स्ट अपडेट मतलब MRFA Tender में भारत को ऑफ़र किया गया एयरक्राफ्टों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों भारत शक्ति को दिया इंटरव्यू में air chief marshal V R Chaudhari के तरफ़ से ये भी जानकारी दिया गया कि इंडियन एयरफोर्स के द्वारा जो रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर जारी किया गया था, जिसे MRFA Tender कहा जाता है, उसके तहत टोटल आठ ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चररों की तरफ़ से रिस्पॉन्स आया है और फ़िलहाल Indian air force request for proposal को तैयार करने का काम कर रहा है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक इन आठ ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चररों में अमेरिका के बोइंग कंपनी की तरफ़ से ऑफ़र किया गया F fifteen E X, Lockheed Martin के तरफ़ से ऑफ़र किया गया एफ़ ट्वेंटी वन, जिसे कि एफ़ सिक्सटीन के एक मॉडिफाइड वर्जन कहा जाता है, रशिया की तरफ़ से मिकोयान कॉर्पोरेशन की तरफ़ से निर्माण किया हुआ मिग थर्टी फाइव, सुखोई ब्यूरो की तरफ़ से बनाया हुआ सुखोई थर्टी फाइव जैसे एयरक्राफ्ट तो शामिल है ही। साथ में फ्रांस के डेसॉल एविएशन के राफेल, स्वीडन के साब ग्रुप के ग्राइफिन ई और यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्ट के भी शामिल होने का बात कहा जा रहा है। हालाँकि दोस्तों यहाँ पे टोटल सात कंपनियों का ही नाम आ रहा है, लेकिन अगर देखा जाए तो इन सात कंपनियों की तरफ से टोटल आठ एयरक्राफ्टों का पेशकश किया गया है, जिनमें एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट का भी नाम आता है, जो कि बोइंग ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर का है। इवन दोस्तों रिपोर्ट तो ये भी है कि शायद बोइंग की तरफ से एक ही एयरक्राफ्ट को इस टेंडर में आगे बढ़ाया जाए और बोइंग के द्वारा शायद एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट को टेंडर से विड्रॉल कर लिया जाए। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो एयरफोर्स के द्वारा कुछ दिन पहले यह भी जानकारी दिया गया था कि ये जो प्रोजेक्ट है इसे buy global make in India initiative के तहत आगे बढ़ाया जाएगा। मतलब एयरबस सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों को जिस तरीके से खरीदा जा रहा है शायद उस तरीके से खरीदा जाए। दोस्तों चलिए अब वीडियो का नेक्स्ट अपडेट मतलब मतलब प्रोजेक्ट 75 आई को क्यों फ्रांस के साथ आगे बढ़ाना चाहिए उसके बारे में जानते हैं। आप सब लोगों को पता ही होगा कि प्रोजेक्ट 75 आई फिलहाल एक तरीके से डेड एंड पे आके रुक गया है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में शामिल हुए लगभग सभी कंपनी इस प्रोजेक्ट से अपने आप को विड्रॉल कर चुका है। हाल फिलहाल में ही रशिया और उसके बाद जर्मनी और फ्रांस के द्वारा भी अपने आप को इस प्रोजेक्ट से विड्रॉल किया गया, जिसके पीछे कारण स्वरूप AIP system, lithium ion batteries और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के टर्म्स एंड कंडीशनों को बताया जा रहा है। हालांकि इसका मतलब ये नहीं कि टेंडर से सभी कंपनी अपने आप को विड्रॉल कर लिया है, क्योंकि अभी भी टेंडर में साउथ कोरिया के company Daewoo shipyard and marine engineering की तरफ से अपने सबमरीन का ऑफर रखा गया है, पर टेंडर कभी भी एक कंपनी के ऑफर के साथ आगे नहीं बढ़ सकता। और दोस्तों इस कारण से ही बताया जा रहा है कि प्रोजेक्ट 75 अब डेड एंड में पहुंच चुका है। हालांकि दोस्तों इसके बाद खबर ये भी आया था कि इंडिया अपने खुद के बलबूते पे इंडिजीनियस सबमरीनों के डेवलपमेंट करेगा और, और रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया कि इस सबमरीन के प्रोजेक्ट को प्रोजेक्ट 76 कहा जा सकता है। पर दोस्तों इस तरीके के सबमरीनों के डेवलपमेंट के लिए भारत को फिलहाल कुछ समय और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोजेक्ट संपूर्ण रूप से स्वदेशी होने का मतलब यह है कि डिजाइन से शुरू करके इक्विपमेंटों के वैलिडेशन और टेक्निकल असिस्टेंस से शुरू करके फंडिंग जैसे सभी मुद्दों को आगे बढ़ाना है। पर अगर Indian Ocean में चाइना के बढ़ते हुए कदम को देखा जाए तो भारत को प्रोजेक्ट 76 के लिए इंतजार करना घातक होगा और उससे पहले ही भारत को नए सबमरीनों की आवश्यकता होगा। दोस्तों मेरा यहाँ पे ये नहीं कहना है कि भारत को प्रोजेक्ट 76 मतलब इंडिजीनियस सबमरीनों की तरफ आगे नहीं बढ़ना चाहिए, बल्कि इस तरीके के कॉन्सेप्ट को तो भारत को कई साल पहले ही शुरू कर देना चाहिए था। पर फिलहाल एक तरफ जहाँ पे इंडिजीनियस सबमरीनों के डेवलपमेंट को शुरू करना आवश्यक है, तो वहीं पे पैरेलली विदेशी कंपनियों की मदद से सबमरीनों को भी भारत में निर्माण करना आवश्यक है, ताकि पुराने सबमरीनों के रिप्लेसमेंट के साथ साथ बेड़े को मजबूत रखा जा सके। दोस्तों इसलिए फ्रांस को भारत के अब एक बड़े मददगार के रूप में भी इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि ऑलरेडी फ्रांस की मदद से भारत मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में छह सबमरीनों का निर्माण कर चुका है। यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये प्रोजेक्ट 75 के सबमरीन या फिर कहे तो कलवरी क्लास सबमरीन है और कुछ रिपोर्टों में यही बताया जा रहा है कि मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के पास फिलहाल इतना क्षमता है कि अपने एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर का इस्तेमाल करके एडिशनल सबमरीनों का निर्माण कर सके। ऐसे में फ्रेंच टेक्नोलॉजी का अगर इस्तेमाल होता है तो भारत को शायद लंबे समय का इंतजार करना नहीं पड़ेगा और जल्द से मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में ही एडिशनल सबमरीनों का निर्माण या फिर कहे तो नए सबमरीनों का निर्माण किया जा सकेगा। दोस्तों चलिए अब वीडियो का नेक्स्ट अपडेट मतलब Agalega Island में भारत के बेस के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों हाल ही के कुछ सैटेलाइट इमेजों के हवाला देते हुए दावा किया जा रहा है कि Mauritius के जो Agalega Island है वहां पे भारत के द्वारा एक नया मिलिट्री बेस और एयरफील्ड और jetty का निर्माण किया जा रहा है।
रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Mauritius के Agalega Island में भारत इस बेस को इसलिए बना रहा है ताकि अपने western Indian Ocean के क्षेत्र में प्रेजेंस को मजबूत कर सके। साथ ही साथ रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि कुछ साल से भारत यहाँ पे कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग का काम कर रहा है, जिनमें करीबन दस हजार फुट रनवे और jetty का कंस्ट्रक्शन तक शामिल है। दोस्तों, ये जो Agalega Island है ये असल में Mauritius से करीबन 1100 kilometre नॉर्थ में स्थित एक आइलैंड है और इस आइलैंड के सैटेलाइट इमेज को 20 April 2022 को जारी किया गया, जहां पे दावा किया जा रहा है कि अब आइलैंड में इतना बड़ा हैंगर बन चुका है कि इंडियन नेवी के जो P-8I maritime surveillance या सबमरीन हंटर aircraft है उसे होल्ड कर सके। इवन इसमें दो नया runway का भी कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि जो हैंगर है इसका आकार करीबन लंबाई में 180 फीट और चौड़ाई में करीबन 200 फीट है, जो कि P-8I को होल्ड कर सकता है, क्योंकि P-8I aircraft का जो लंबाई है वो 123 फीट है और चौड़ाई 126 फीट है। दोस्तों, Agalega Island में भारत की तरफ से बेस बनाया जाएगा या फिर सर्वेलेंस सेंटर बनाया जाएगा, इसके बारे में तो पहले ही खुलासा हो चुका था, लेकिन इंतजार था एक क्लियर जानकारी का। और ये सैटेलाइट इमेजों के साथ खुलासा हो रहा है कि यहाँ पे भारत सिग्निफिकेंट तरीके से काम कर रहा है, जो भविष्य में western Indian Ocean में भारत के इंटरेस्ट को सर्व करने के साथ साथ चाइना को काउंटर करने में भी मददगार होगा। दोस्तों, अब चलिए वीडियो का सबसे आखिरी अपडेट, मतलब जनरल एटॉमिक की तरफ से निर्माण किया हुआ short take off and landing MQ-9B Reaper ड्रोनों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, जनरल एटॉमिक एरोनॉटिकल सिस्टम की तरफ से हाल ही में अनाउंस किया गया कि एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर इस्तेमाल करने लायक short take off and landing capacity वाले MQ-9 medium altitude long endurance unmanned aerial vehicle को डेवलप किया जा रहा है। साथ ही साथ दोस्तों, जनरल एटॉमिक की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि ये एग्जिस्टिंग कैपेबिलिटी के साथ है और मैरीटाइम ऑपरेशनों को अंजाम दे सकेगा। इस तरीके के अनमैन एरियल व्हीकल के डेवलपमेंट का मेन पर्पज है व्हीकलों को एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर डिप्लॉय करना। हालांकि इसे संपूर्ण रूप से carrier base unmanned aerial vehicle के रूप में बनाने के लिए इसके फोल्डिंग विंग सेक्शन और टेल सेक्शन को भी तैयार किया गया है, जो इसे कम से कम स्पेस में हैंगर में स्टोर करने में मददगार होगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।